तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल में, जिन samsung के मोबाइल में इन डिस्प्ले fingerprint sensor होता है, चाहे कोई सा भी मोबाइल में जिसमें इन fingerprint sensor होता है, उसकी जो स्पीड है कैसे उसको फास्ट करें कि जल्द से जल्द आपके मोबाइल को अनलॉक कर दे फट से, जैसे ही आप उसमें फिंगरप्रिंट टच करें और आपका मोबाइल वहाँ पर फास्टली अनलॉक हो जाए। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं ये बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मोबाइल का जो fingerprint sensor है उसकी स्पीड को तेज़ कर पाएंगे ताकि आपका जो मोबाइल है फास्टली अनलॉक हो जाए। दोस्तों इसमें मैं आपको तीन से चार स्टेप बताने वाला हूँ जिसको आप अगर प्रॉपर फॉलो करेंगे तो आपका जो मोबाइल का जो fingerprint sensor है स्पीडली वर्क करने लग जाएगा, क्योंकि ये मैंने पूरे अपने मोबाइल में पहले फॉलो करके देखे हैं, उसके बाद दोस्तों आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, क्योंकि अगर एक भी स्टेप आपकी मिस हो गई तो आप उसको प्रॉपर यूज़ नहीं कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अपने मोबाइल के आपको जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे पहले जाना है फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पे। सबसे पहले जो स्टेप करनी है आपको यही करनी है, अपना पासवर्ड या पिन जो भी आपका डला हुआ है इसको डालने के बाद आपको आगे चलने आना है। और यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, जितनी भी आपकी फिंगरप्रिंट्स डली हुई है ना आपको सबको रिमूव कर लेना है। जितनी भी आपकी फिंगरप्रिंट डली हुई है पहले तो आपको सबको वहाँ से रिमूव कर लेना है। उसके बाद आपको करना क्या है, अब सारी फिंगरप्रिंट आप देख सकते हैं यहाँ पर रिमूव हो गई है। रिमूव होने के बाद अब आपको करना क्या रहेगा, रिमूव होने के बाद आपको जाना है यहाँ फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पे वापस। फिंगरप्रिंट ऑप्शन पे जाने के बाद अपना वापस आपको पिन या पैटर्न जो भी आपका डालना है। उसके बाद आपको कर लेना है अपनी फिंगरप्रिंट को रजिस्टर। रजिस्टर कैसे करना है, तो आपको अपने जो थम्स हैं, जो थम्स पहला आपको इधर से लगाना है, फिर दूसरा आपको यहाँ से लगाना है, मतलब आपको दोनों कंटिन्यू लगाने हैं, एक के बाद एक आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। और जितना भी टाइम लगे उस प्रोसेस को आपको पूरा इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है स्टेप बाय स्टेप। तो ये नीचे रखा हुआ है तो मुझे प्रॉब्लम हो रही है लगाने में, बाकी आपको ऐसे ही स्टेप पूरी फॉलो करना है, पूरा स्टेप आपको ऐसे ही फॉलो करना है, पहले ये फिर वो। मैं जल्दी जल्दी उसको कर लेता हूँ रजिस्टर। तो आपको पहले तो एक फिंगर को ऐसे रजिस्टर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों करना है कि आपको दोबारा ऐड ऑन करना है। ऐड करने के बाद आपको दोबारा यही सेम स्टेप करना है और दो दूसरे वाले में भी आपको सेम के सेम ऐसे के ऐसे अपने फिंगरप्रिंट को वापस रजिस्टर कर लेना है। जैसे आपने इस बार करा है वैसे के वैसे ही आपको यहाँ पर कर लेना है कि एक बार ये वाला स्टेप, एक बार ये वाला फिंगर, एक बार ये वाला फिंगर, ऐसे ही करके आपको दोबारा से इसको रजिस्टर कर लेना है। यही यही स्टेप आपको तीनों बार में फॉलो करना है और तीनों फिंगरप्रिंट को आपको ऐसे करके फॉलो करके उसको पूरा फिल कर लेना है। तो मैं इसको फटाफट कर लेता हूँ।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने तीनों फिंगर को रजिस्टर कर लिया है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया आपको फिंगरप्रिंट ऐड कर लेना है। अपने फिंगरप्रिंट ऐड करने के बाद जब आप वापस वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे नीचे अनलॉक वाला जो सिस्टम है वो चालू हो चुका है और उसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा show icon when screen off वाला। आपको इसको ऑन रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, आपको इसको कर देना है ऑफ। इसको ऑफ करने के बाद आपको पहली स्टेप तो ये करनी है, उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद आपको जाना है डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे। डिस्प्ले पे जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टच सेंस, टच सेंसिटिविटी, आपको दिख रहा होगा टच सेंसिटिविटी वाला एक ऑप्शन मिल रहा है। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है, ये मैंने ऑन करके रखा है, आप इसको कर लेना है इसको ऑन। इसका मेन मकसद ये है कि दोस्तों अगर आपने अपने मोबाइल में स्क्रीन गार्ड या बोल सकते हैं स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा के रखा है तो उसके बाद भी आपका जो आपके जो मोबाइल का टच है बहुत स्पीडली काम करेगा। नहीं तो कभी कभार क्या होता है कुछ स्क्रीन गार्ड लगाने के बाद टच बोला आपने देखा होगा टच थोड़ा टाइट चलता है या बोल सकते हैं टच बहुत स्लो स्लो काम करता है, तो आपको उसको ऑन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों जो सबसे लास्ट मेथड बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है सेटिंग में जाके, और यहाँ पर आपको सर्च मारना है ऑप्टिमाइज बैटरी यूजेज। आपको ये सर्च मार लेना है। ये सर्च करने के बाद आपको ये ऑप्शन आ जाएगा, इस ऑप्शन पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है ऑप्टिमाइज बैटरी यूजेज, आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा ऑप्टिमाइज बैटरी यूजेस वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको ये दिख रहा होगा ऐप not optimise, आपको इसको कर लेना है यहाँ से ऑल, ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहती है, इसको कर लेना है ऑफ, ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको सर्च मारना है बायोमेट्रिक। जैसे ही आप बायो लिखेंगे तो ऑटोमेटिक आ जाएगा। एक यहाँ पर दिख रहा होगा com dot Samsung dot android dot biometric, ये ऑफ है, आपको इसको कर लेना है ऑन। अब क्या करना है, अब आपको अब अपने मोबाइल को आपको देखना है फिंगरप्रिंट लॉक करके। अब मैंने अपना मोबाइल लॉक कर लिया। लॉक करने के बाद मैंने यहाँ फिंगरप्रिंट रखा। अब आप देख रहे हैं कितना शानदार तरीके से स्पीडली वर्क करने लगा है। आप ये देख सकते हैं कितनी स्पीडली। अब मैं दूसरा भी फिंगर रखूँगा, ये दूसरा अंगूठा भी रखूँगा तो भी आप देखेंगे कितना यहाँ पर फास्टली वर्क करने लगा है। तो दोस्तों ये जो स्टेप है मैंने खुद फॉलो करी हुई है और मुझे डेफिनेटली उससे फ़ायदा हो रहा है और मेरे मोबाइल की जो स्पीड है तेज़ हो चुकी है। आप इसको करेंगे तो दोस्तों आपको डेफिनेटली मज़ा आएगा दोस्तों। और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये आपके यूज़ होने के बाद कैसा चल रहा है। ये मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ कि मैंने आपको वीडियो बनाने के लिए बोल रहा हूँ, आप खुद ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके मोबाइल का fingerprint sensor फास्ट वर्क करना चालू हुआ कि नहीं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।